दोस्तों, अगर सैंक्शन होने के बाद भी आपकी स्कॉलरशिप नहीं आ रही है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। उसके लिए आप कुछ पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, उन पर आप ध्यान दीजिएगा, आपकी स्कॉलरशिप डेफिनेटली आपके अकाउंट पे ट्रांसफर हो जाएगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि इस टाइप की डिटेल्स आपको हमेशा मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देव और आप देख रहे हैं RD time. तो देखिए दोस्तों, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी Scholarship Sanction हो गई है लेकिन उसके बाद भी उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर नहीं हुई है। तो इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण है फंड का। बहुत सारे ऐसे विभाग हैं जिसमें अभी तक फंड रिलीज नहीं किया गया है, जिसके कारण स्कॉलरशिप ट्रांसफर नहीं हो पा रही है। बात अगर हम मध्य प्रदेश की करें तो ओबीसी आरक्षण का जो मुद्दा चल रहा था उसके कारण ओबीसी वाले जो स्टूडेंट हैं उनकी स्कॉलरशिप तो ट्रांसफर हो गई थी, लेकिन एससी एसटी वाले बच्चों का फंड जो है वो रिलीज नहीं हुआ था और उसके कारण उनकी स्कॉलरशिप में बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है। कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिनकी स्कॉलरशिप तीन चार महीने हो गए हैं सैंक्शन हुए, लेकिन अभी भी उनके अकाउंट में ट्रांसफर नहीं हुई है। तो इसकी सबसे बड़ी जो वजह है वो आपका फंड का ना होना भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं दूसरी वजह की। दूसरी वजह यह है कि बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जो किसी दूसरे बैंक में मर्ज हो गए हैं या बंद हो गए हैं, और अगर आपका वही वाला बैंक अकाउंट आपने Scholarship form में लगाया था तो आपकी स्कॉलरशिप वहां से रिटर्न आपके कलेक्टेड ऑफिस में पहुंच जाएगी और इसके कारण भी सैंक्शन होने के बाद भी आपकी स्कॉलरशिप आपके अकाउंट पे नहीं आ पा रही है। अब बात करते हैं हम तीसरी वजह की। तीसरी वजह यह है कि अगर आपकी Scholarship Sanction हो गई है और तो भी आपके अकाउंट पे ट्रांसफर नहीं हो रही, इसका मतलब आपके फॉर्म में हो सकता है कि ई केवाईसी ना हुआ हो। तो आप जो है अपने आधार कार्ड से ई केवाईसी जरूर करें। ई केवाईसी करने के लिए आधार कार्ड से जब आप उसमें आधार कार्ड का नंबर डालेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और वो आपको डाल के उसे वेरीफाई करना पड़ेगा। या फिर अगर आप चाहें तो बायोमेट्रिक स्कैन से जो भी आपके अंगूठे उंगली के निशान आपने आधार कार्ड में दिए हुए थे उससे मैच करके भी आपका ई केवाईसी हो जाता है और ये करना अनिवार्य है। अगर आपका ई केवाईसी नहीं है तो भी आपका फॉर्म वहां से रिजेक्ट किया जा सकता है और आपको पूरी प्रोसेस शुरू से करनी पड़ सकती है। तो अगर आपकी Scholar ट्रांसफर नहीं हुई है तो आप एक बार ई केवाईसी भी जरूर चेक कीजिएगा। तो ये वो मेजर कारण है जिसके कारण स्कॉलरशिप नहीं आ रही है। इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आपके मन में कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहें RD time के साथ। धन्यवाद।